मेरे प्यारे दोस्तों कल मैंने आप सबको सुशान सिंग राजपूत के कुक नीरस का फर्जी बयान सुनाया था जिसमें वो लंबी लंबी फेंक रहा था आज उसी आडियो का मैं आप सबको पार्ट टू सुनाता हूँ आप लोग सुनिये बस सुनिये कि ये कैसे जूट कहते वक्त हकला रहा है मानों ऐसा लग रहा है कि कोई स्क्रिप्ट इसके सामने रखी वो यह वो स्क्रिप्ट पढ़ रहा है ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये कोई इंटर्व्यू का पार्ट है बलकि ऐसा लगता है कि ये कोई क्राइम पेट्रॉल का एपिसोड कमरे के पास गया और सर का कमरा खोला नी था तो सिदार्त ने फिर सर को फोन मिलाया लेकिन फोन नी उठा तो हमने फटा फट से कमरे की चावी ठोना चालू की लेकिन हमें चावी नहीं मिली तो फिर सिदार्त पिठानी ने चावी वाले को बुलवाया दो फैर के लगब करीब दो बजरे थे तो चावी बनाने में समय लगा इस लिए सिधार्त सर ने दर्वाजा तोड़ने को कहा पांसे दस में दर्वाजा तोड़ने में लगे इसके बाद हम दोनों ने चावी वाले को नीचे भेज दिया और दिपेश ने दोनों को स्ट्रीय दोजार उपे दिये और फिर वो चले गए इस भी फिर जब डिपेश उपर उपर आया तो सिधार्त ने खूला तब कुरा कंवरा अंधेरा था और एसी चालू था और तभी दिपेश ने कम्रें की बत्ति चालू की और सिधार्त आगे बढ़ गया और अचानक बहार किया तुकोछा हा गया तो चुषान सर का जो जह्रा खड़की की तरफ मु करके और बिस्तर के किनारे हारे कुर्ते से हरुत फश्फेत है में लट्का हुआ था मैं बुरी तरह ग抱रा के में बुरी तरह के में निकल गया कि सिधार्त ने मीतू दीदी को फोन किया और उन्हें सुचित किया कि तब सिधार्त ने मुझे कुड़ता काटने के लिए चाकू देने के लिए कहा था कि मैं एक मैं चाकू लाया और मैं चाकू लाया सिधार्त को दे दिया और फिर सिधार्त ने चाकू से वो कुड़ता काट तिया शुशान सर के पैर बिस्तर पर टच हुए और उनका शरीर बिस्तर पर गिर गिर किया इसी समय इसी समय मीतु दीदी कमरे में कमरे में आई और कि चिल लाने लगी गुल्शन तो नहीं कि ये क्या किया फिर मीतु दीदी ने सर को मीतु दीदी सर को बिस्तर पर ठीक से लेटाने को कहा तो ठीक से लेटाने को कहा फिर हमने सर को हमने सर को बिस्तर पर लेटाया उसी उसी समय उसी समय मैंने शुशान सर के गले से कुर्टे की कपड़े को एक तरफ फैग दिया सिधार से ने सुशान्त की छाती को दबाया उसे कि सर को होश में लाने की कोशिश की लेकिन इसे कोई फरक नहीं पड़ा फिर सिधार ने मदद के लिए मदद के लिए पूलिस फान खी फिर फीर फाम पुलिस पॉलिस पूलिस आगई साथ्य मसर सर सूशंज ने आतमार्तर करने के लिए ज्यों कुरता यूज किया था वो सर शुशान सिंग सर काई था, कुर्ता सर फैब इंडिया कंपनी का था, सर के पास ऐसे तीन-चार कुर्ते और है सर, इन कुर्तों का अस्तमाल सर पूजा के दिन किया घरते थे सर, और सर तुम वहीं रहते हो, तुमने सब देखा, तुम्हें कहा लगता है? पांच्य महिनों से सर की तबियत भी ठीक नहीं थी, तो इसी कारण उन्होंने आत्मत तैकी होगी सर, मुझे तो ऐसा लगता है